काम करते रहे हमारे उपर ये सारी पॉलिसी लाते रहे उसी तरह मोदी जी पे अपना कैमपेंड करते रहे और उसी दौर में पांच हवाई अड़ों को बेच दिया और ये हमारा एजूकेशन बेच रहा है ऐसे दौर में जब इलेक्शन हो रहा है तो इन लोगों को एक्सपो की बताना चाहेंगे कि मोदी जी है तब मुम्किन नहीं है। यह सारी चीजे उनको समंजानी पडेंगी आपको लग लगता है कि नौरी पकोड़े तेलना आपके लिए साइबर टैल में काम करना यह नोकरी है तो हम नहीं मानतें इसको नौकरी नौकरी वही होती है जो ऐसा production हमें कराए ताकि इस देश को आगे लेके जाए ना कि हिंदू मुसल्मान में लराए गलत गलत वीडियो डाल के आप दंगे करवा लिजे पूरे देश में लेकिन ये देश आपको expose करेगा बोलेगा कि आप ये जो false dichotomy create कर रहे है internal enemy, internal enemy तब से किये जा रहे है हम पूछना चाहते हैं और हम ये बताना भी चाहते हैं कि इस देश का अगर internal enemy कोई है तो ये RSS के लोग है और ये आज से नहीं सोतंतरागे टाइम से है ये लोग जब हमारे देश में लोग मर रहे थे अपने जान दे रहे थे आजादी के लिए तब ये सावरकर का फोटो इधर लगा है ये लोग ही बिटिसर को लेटर लिख रहे थे कि हमें माफी दे दीजिए और अभी ये बोल रहे है कि मिर्टू जाइक जीतेगा या फिर मिर्टू जीतेगा ये सावरकर जब माफी नामा दोगे तो सावरकर जीतेगा माफी नामा दोगे देश बेचोगे तो कौन जीतेगा सावरकर जीतेगा अगर इनकी चलती तो बिटिसर के गुलाम होते हम अभी अभी भी हम गुलाम होते अगर इनकी चलती और इसलिए फिर से एक बार ये दोर आ गया है कि एक ऐसे लोग है जो फिर से हमें गुलाम करना चाहते हैं जो देश को भेचना चाहते है अलग-अलग तरीकों से हवाई एड़े बेच दिया लाल किला तक भेच दिया लाल किला और इसी लिए इसी लिए जब सब कुछ बेचने की बात चल रही है तो हमें बताना पड़ेगा कि हम भगत सिंग के जेनरेशन से जो अंगर स्टाइक भी किया हस्ते हस्ते फासी पे चड़ गया लेकिन अपनी लगाई चलाता रहा ये बोलता रहा कि अगर इंडिया होगा तो एक ऐसा इंडिया होगा जिसमें सब को समानता होगी सब सिख्छा ले सकता है सब हेल्थ ले सकता है और इस थरह के भारत की सपना हम देते हैं और इसलिए आज हम जेनरेशन पे एक बहुत बड़ा हमारे उपर एक जिम्मेदारी है कि हम सब मिलके को आगे लेके जाये और इनको बोले कि आप चाथे आंटिनाशनल-नाशनल का डिबेट करना हम इन सारी चीजों पर डिबेट करना चाथे हैं हम पूछना चाथे के हमारी नौक्री कहाँ है अब बताईए हमारा एजूकेशन कहाँ है आपने कितने hospitals खोले हैं, कितने नए universities खोले हैं, ये सारी चीज़े आप बताइए, वरना आपको ये देश का चंता उखार फेकेगा ये हम उनको बताना चाहते हैं और इसी के साथ ये बोलते हुए, यहाँ पे इस वाइस चांसलर का पुतला हम दहन करेंगे, उसको जलाएंगे क्योंकि वो रेप्रेसेंट करता है इस campus में उस सोच को और उसके साथ साथ इस जो आंदोलन को यहाँ से जो आग जलेगी उसको हम आगे लेके जाएंगे यह इंशूर करेंगे कि पूरे देश में यह बात होनी चाहिए कि क्या चल रहा है जेनियू में कैसे एक तरफ आप EWS, EWS कर रहे हैं और कैसे दूसरी तरफ लोगों का एक्स्क्लूजन कर रहे हैं किस तरह से सीट नहीं आ रही है एमफिल पी एजडी में लोगों को रिसरच करना ही नहीं देना है एक सेंटर एक्स्क्लूजन का उस फेस्टी का सीट नहीं है इसने वरा एक्स्क्लूजन क्या होगा अब डेप्रिवेशन पो होईंटिस के लिए जेनियू जाना जाता है वहां पे डेप्षोन पोईंटस कथम कर रहे हैं छो नहीं आपाते हैं उनको वो बंद कर रहे हैं और तब कर रहे हैं जब पूरा SL बोल रहा है कि हमें लाटरल इंट्री का एकजाम चाहिए ऐसे दोर में जब यह सारी चीज़े कर रहे है तो हमें यह समझना पड़ेगा कि हमारा जो एनिमी है उसको अप उखार फिकना है